वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में अगर आपको याद होगा तो प्रभु रामचंद्र जी को खुद को भी वह अनुभूति हो गई थी महर्षि वशिष्ठ जी का ज्ञान सुन के, और फिर आखिर में उन्होंने कहा था कि यह सारा संसार मेरे भीतर ही समाया हुआ है, तो मुझको भी अभिवादन, और जिनसे मैंने यह अमृत तुल्य ज्ञान सुना उनको भी अभिवादन। उस पर महर्षि वशिष्ठ जी आगे कहते हैं, वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, तुम मुझे अत्यंत प्रिय हो, इसलिए मैं सत्य को तुम्हारे सन्मुख पुनः दोहराता हूं। ध्यान से सुनो। सुनो, वैसा करने के लिए तुम्हें विविधता पूर्ण अस्तित्व धारण करना पड़ेगा। तुम्हारी चेतना व्यापक होगी और जिस सत्य का मैं प्रतिपादन करूंगा वह उनकी भी दुख से रक्षा करेगी जो जागृत नहीं है। अब क्योंकि राम उनका बहुत ही प्रिय शिष्य है, तो महर्षि वशिष्ठ जी उनको पुनः सत्य बता रहे हैं। लेकिन इसमें और एक खास बात बताई, ये बताई कि जो पूरी तरीके से जागृत लोग नहीं है ना, वो भी यह ज्ञान अगर सुनेंगे तो दुख से उनकी भी रक्षा होने वाली है। तो मुझे लगता है हम सब लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है। जो अज्ञानी है उसकी यह गलत धारणा होती है कि शरीर ही आत्मा है। ऐसे व्यक्ति की इंद्रिय स्वतः उसकी शत्रु होती है। दूसरी ओर जिसे आत्मज्ञान प्राप्त होता है वह सत्य को जानता है कि कैसे इंद्रियों की मैत्री से आनंद उठाया जाता है। अज्ञानी व्यक्ति के लिए शरीर ही सब कुछ होता है। वह सोचता है ये शरीर ही आत्मा है, और वह व्यक्ति इंद्रिया जो वह शरीर को अपना आत्मा मानता है, फिर उस व्यक्ति की इंद्रिया उसकी सही में शत्रु बन जाती है, क्योंकि फिर वो उसमें लिप्त रहता है ना उतना। पर ज्ञानी व्यक्ति को पता है इंद्रिया क्या है, और वो यह भी जानता है इंद्रियों के द्वारा सिर्फ आनंद को उपभोग किया जा सकता है, उसको वह आत्मा नहीं मानता।
ऐसे लोग प्रसन्न तथा संतुष्ट रहते हैं, वे उन्हें नष्ट नहीं करते जो इंद्रियों को आत्मा या शरीर को आत्मा नहीं मानते। आत्मा शरीर से प्रभावित नहीं होती और न ही शरीर किसी प्रकार आत्मा से संबद्ध होता है। आत्मा को कोई प्रभावित नहीं कर सकता, शरीर भी नहीं। और शरीर का और आत्मा का वैसे डायरेक्टली कोई संबंध भी नहीं है। संबद्ध का एक मतलब होता है कि उसके नियंत्रण में नहीं है, ऐसे भी कह सकते हैं। ये दोनों प्रकाश और अंधकार की तरह है। शरीर और शरीर में वास करने वाली बुद्धि की सही समझ ही व्यक्ति को संपूर्ण सृष्टि के भौतिक तथा आध्यात्मिक पक्षों को समझने में समर्थ बनाती है। शरीर में वास करने वाली बुद्धि, देखो इसको, बुद्धि को बहुत ही महत्व दिया गया है। वह बुद्धि व्यक्ति को संपूर्ण सृष्टि के भौतिक तथा आध्यात्मिक पक्षों को समझने में समर्थ बन। बुद्धि नहीं है ना तो भौतिक क्या है वो भी नहीं समझ में आएगा, आध्यात्मिक क्या है वो भी समझ में नहीं आएगा। जब यह समझ नहीं होती तब मन भी, मन में जो भी धारणाएं उत्पन्न होती तथा फलती फूलती है उसमें कुछ भी सार नहीं होता। पहले तो समझ चाहिए, समझ नहीं है तो मन में उठने वाली, उभरने वाली यह भावना किसी काम की नहीं है, उनमें कुछ सार नहीं है। सद्ज्ञान के प्रकाश के अभाव में उत्पन्न होने वाली गलत धारणाओं से पगलाया हुआ व्यक्ति निरंतर घास की पत्ती की तरह हवा में इधर उधर उड़ता अर्थात भटकता फिरता है। सद्ज्ञान का प्रकाश नहीं है ना, सत ज्ञान, अगर सत्य का ज्ञान नहीं है, उसका प्रकाश नहीं है, तो सूखे पत्ते हवा में कैसे उड़ जाते हैं इधर उधर। उसी प्रकार की स्थिति उस अज्ञानी व्यक्ति की हो जाती है। देखो हमारे जीवन में भी कितने बार लोगों, लोग मुझसे भी आकर कहते हैं कि परिस्थितियों के वजह से, भावनाओं की वजह से तितर बितर हो जाते हैं लोग। तितर बितर होना है, इधर उधर हो जाते हैं, क्योंकि सत्य का प्रकाश अभी तक भीतर नहीं हुआ है, उसका पूर्ण उदय नहीं हुआ है, उसके वजह से। ब्रह्मांडीय बुद्धिमत्ता के अभाव में इंद्रिया विषयों के विषयों से संपर्क स्थापित करती है और ब्रह्मवश समझ लेती है कि इस संकल्प से, संपर्क से हम अर्थपूर्ण अनुभव कर रहे हैं।
अज्ञान है ना, तो इंद्रिया जब सांसारिक वस्तुओं के संपर्क में आती है तो ऐसे लगता है मुझे पूर्णता का अनुभव हो रहा है इसकी वजह से। इंद्रियों से जो अनुभव मिल रहा है वो ऐसे कभी-कभी होता है ना, ऐसे लगता है तृप्त हो गया है, आज आ, कुछ मीठा खा लिया, गुलाब जामुन खा लिया, तृप्त हो गया, लगता है ना ऐसे। अज्ञानतावश लगता है कि ये इंद्रिया वस्तुओं के, सांसारिक वस्तुओं के संपर्क में आ गई और मुझे इन्होंने पूर्ण कर दिया। निश्चय ही असीम और अनंत बुद्धिमत्ता इन सभी में निवास करती है, परंतु आत्मज्ञान का अभाव के फलस्वरूप वह अपने को भी नहीं पहचान पाती। इस प्रकार ससीम और परिसीमित अपने को मान लेती है। तो आत्मज्ञान नहीं है ना, तो फिर संकुचित मनोवृत्ति हो जाती है। छोटे को अपना ब्रह्म तत्व असीम है ना। प्रभु रामचंद्र जी ने क्या कहा था, ये सारा संसार मेरे भीतर समाया हुआ है, पर इसके विपरीत क्या लगता है, मैं संकुचित हूं, छोटा सा हूं, अपने आप को सीमित मानना शुरू कर देती है। प्राण शक्ति व्यक्ति की क्रियाशीलता में ऊर्जा भरती है, उसका बस यही काम है। आत्मज्ञान का अभाव होने पर व्यक्ति जो कुछ दूसरों से बोलता या गरजता है वह बंदूक की आवाज के समान है। वह निश्चय ही विनाश की ओर अग्रसर होता है, उसका कोई हितकर परिणाम नहीं होता। देखो, प्राण शक्ति का काम ही ऊर्जा भरना है, लेकिन आत्मज्ञान नहीं है ना, तो व्यक्ति जो कुछ बात करता है ना, वो बंदूक की गोली की तरह है। <laughs> जो ज्ञान में नहीं है ना, वो देखना, वो बात करता है, उससे दुखी करता है लोगों को, परिस्थितियों को बिगाड़ ही देता है। तो आत्मज्ञान के बगैर ना ये बड़ा दिक्कत वाला है, उसका कोई हितकर परिणाम नहीं होता, कोई उससे बेहतर नहीं होता, हितकर नहीं होता। मूर्ख लोग अपने श्रम की उपलब्धि से आनंदित होते हैं, परंतु वे यह नहीं जानते कि जिस चट्टान पर वे आराम कर रहे तथा नींद ले रहे वह धधक रही है। <laughs> परिश्रम से, इंद्रियों से आनंदित होते हैं, उनको लगता है बस यही है सब कुछ, कितना विश्राम है, कितना आनंद है। पर ये उस तरीके की बेवकूफ़ी है जैसे कोई गर्मी से तप्त पत्थर के ऊपर वह लेटे हुए हैं और सोच रहे कि वह आराम कर रहे हैं, पर वास्तविकता में वह गर्म तप्त पत्थर क्या उनको आराम दे रहा है क्या?
नहीं, उसी प्रकार की अज्ञानियों की स्थिति है। ऐसे मूर्ख की संगति वन में उस पेड़ पर बैठे होने के समान है जो गिराया जाने को है। ऐसे लोगों के हित के लिए आप जो भी करें वह वैसा ही है जैसे कि छड़ी से हवा को पीटना। उन्हें जो कुछ दिया जाता है वह कीचड़ में फेंकने के समान है और उन्हें समझाना उतना ही सार्थक है जितना कुत्ते का आकाश पर भौंकना। <laughs> मूर्ख की संगति कैसे है? ऐसे पेड़ पर बैठने जैसा जो पेड़ अभी गिरने ही वाला है, कटने ही वाला है। उनसे प्राप्त कुछ भी कीचड़ के समान है, कीचड़ में फेंकने योग्य है। और यह कुत्ते को समझाने जैसा है जो कुत्ता आसमान को देखकर भौंक रहा है। अरे क्या हासिल होगा आसमान को भौंक देखकर भौंकने से? उस प्रकार अज्ञानियों की संगति है। आत्मा के संबंध होने वाले अज्ञान ही सब दुखों और विपत्तियों का स्रोत है। क्या कोई ऐसी विपत्ति भी है जो आत्मा संबंधी ज्ञान से उत्पन्न न हो? सारी विपत्तियां, सारी परेशानियां अज्ञान से होती है। ऐसी कोई परेशानी विपत्ति नहीं दुनिया में, जीवन में, जो आत्मा का ज्ञान होने के बाद उत्पन्न हो। अज्ञान से यह सारी सृष्टि आच्छादित है और उसी के द्वारा पोषित भी। अज्ञानी पर एक पर एक विपत्तियां आती रहती है और सुख शायद ही प्राप्त होता है। तो अज्ञानियों पर विपत्तियों की बरसात होती रहती है। <laughs> विपत्तियां आती रहती क्योंकि वो अज्ञानी है। सुख भी आता है कभी कभार, लेकिन ज्यादातर एक के बाद एक विपत्तियां आती रहती है। यहाँ पे महर्षि वशिष्ठ जी अज्ञानवश क्या-क्या अनुभव करने पड़ता है ना, उसके बारे में प्रभु रामचंद्र जी को बता रहे हैं। तो आज के एपिसोड में तो यहीं पर रुकते हैं। अगले एपिसोड में देखते हैं इस चर्चा में और क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।